मुझे देखिए भारत का राष्टिय ध्वज तिरंगा सांसे लहरा रहा है इस विमान पत्तल परिशर में तो यह है नेता जी शुवास्चंद्र पोष्ट इंटरनेशनल एरपोर्ट के अंदर का नजारा जी हां आपने सही सुना यह अंदर का नजारा है एरपोर्ट के आप देखिए यह जो है यहां पर लगेज वगेरा जो है आते हैं जिसकी फ्लाइट अराइट करती है यहां पर यह कितना मस्त ग्रीनरी लगा के यहां रखा है नों में का इसलिए फूड टर्मिनल फूड टर्मिनल के नियां पर चोड़ आप लोगें नॉर्मल 1750 रुपे चार्ज किया जाता है तो यह देखिए नेता जी सुभाश चंद्रबोश इंटरनेशनल एयरपोर्ट का अंदर से नजारा और अभी हो अपने अब बोर्डिंग पास लेकर आ चुके हैं और यहां पर खाने के स्टॉल भी हैं सौपिंग के स्टॉल भी हैं तरह तरह की चीजें आप यहां पर एयरपोर्ट कॉम्प्लेक्स के अंदर ही कर सकते हैं और यह सामने ही है लनवे को कॉलकादा इंटरनेशनल एयरवेस यह देखिए यहां पर फ्यूल भरा जा रहा है यह देखिए यहां पर फ्यूल भरा जा रहा है झाल है कि यह एरबोट के अंदर ही बुक्स वगरा भी आप खरीच सकते हैं और यह कुछ स्टोर्स है अजए और आप स्टोर्स है यह देखिए सामने बार भी है यह लॉंज है नॉर्मल सत्रा सु पचास रुपे चार्ज किया जाता है कि यह देखिए नेता जी सुभाज संद्रवोश इंटरनेशनल एरपोर्ट का अंदर से नजारा और अभी हम अपने से बोर्डिंग पास लेके आ चुके हैं और यहां पर खाने के स्टॉल भी हैं सौपिंग के स्टॉल भी हैं तरह तरह की चीजें आप यहां पर एरपोर्ट कॉम्प्लेक्स के अंदर ही कर सकते हैं और यह सामने ही है रनवे तो कौलकाता एरपोर्ट से जा रहे हैं अब सिलॉंग एरपोर्ट की तरफ वोडिंग पास ले लिए गये हैं और गेंट नमबर एक सुचार की तरफ जा रहे हैं तो यह है नेताजी शुवास चंद्र भोष्ट इंटरनेशनल एरपोर्ट के अंदर का नजारा जी हां आपने सही सुना यह अंदर का नजारा है एरपोर्ट के आप देखिए यह जो है एरपोर्ट है और यहां पर लगेज बगेरा जो है आते हैं जिसकी फ्लाइट अराइब करती है यहां पर यह कितना मस्त क्रीटरी लगा के यहां रफायनों है कि बस में बैठ चुगे है यहां पर फ्यूल भरा जा रहा है कि इंडिकों की देव सारी बत्रे यहां पर पड़ी हुई है कि वालकाता इंटरनेशनल एरपोर्ट जिसे नेदा जी सुभास्तन इंटरनेशनल एरपोर्ट ही कहा जाता है और सम्भबता सामने जो आप यह फ्लाइट देख रहे हैं यही फ्लाइट कि अवोसलं कि परेगी झाल झाल